और जनता ने अपना निर्णय साफ कर दिया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन पर चुनावी नतीजों की महाकवरेज में हूं आपके साथ रोमिता तिवारी।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योति तनेजा भसीन। देखिए, सत्ता का सेमीफाइनल बीजेपी ने अच्छे अंकों से जीत लिया है। बड़ी जानकारी आपको बता दें, मध्य प्रदेश में शानदार वापसी की है, तो वहीं राजस्थान और छत्तीसगढ़ कांग्रेस पार्टी से छीन लिया है। बड़ा बयान shivraj singh चौहान का।
जी हाँ, देखिए, मध्य प्रदेश में जीत का कमल खिलने के बाद वहां के मुख्यमंत्री shivraj singh चौहान ने कहा कि मध्य प्रदेश के मन में मोदी बसते हैं। shivraj singh चौहान जो कि इससे पहले 18 साल तक मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, एक बार फिर से बीजेपी का कमल मध्य प्रदेश में खिलता हुआ नजर आ रहा है।
भाई बहन सदा साथ रहेंगे मिलकर, और भाई तो तुम्हारे लिए जिएगा मेरी बहनों।
मध्य प्रदेश के मन में मोदी जी हैं और मोदी जी के मन में मध्य प्रदेश है।
आप सबको दोनों हाथ जोड़ के प्रणाम, आप सबको नमस्कार।
मध्य प्रदेश में एक ही नाम, shivraj singh चौहान।
कांग्रेस के लोग दिन और रात, सवेरे शाम एक ही नाम, शिवराज चौहान। शिवराज मामा नींद में भी जग जाते हैं चमक चमक के। शिवराज मामा तेरा सत्यानाश हो जाए, तू कहां से आ गया? लेकिन मैं शिवराज हूं, अपनी जनता का सेवक। अगर मर भी जाऊंगा तो राख के ढेर से फिनिक्स पक्षी की तरह फिर से पैदा हो जाऊंगा अपनी जनता की सेवा के लिए।
एमपी में शिवराज लौट आए हैं, ठीक उसी फिनिक्स पक्षी की तरह जो आग को भी मात दे देता है, जो खुद की राख में भी नई जिंदगी तलाश लेता है। शिवराज के विरोधियों की दुआएं कबूल नहीं हुई, सत्यानाश नहीं हुआ, वोटों का बंटाधार नहीं हुआ, सीटों का खेल नहीं बिगड़ा। नतीजा, बीजेपी का राज लौट आया है।
वैसे मामा से कांग्रेस बहुत डरती है, रोज गाली देती रहती है, राहुल बाबा से लेके कमलनाथ तक। और कल तो कुछ लोगों ने मामा का श्राद्ध भी करवा दिया, ट्वीट कर दिया, ट्वीट, मामा तेरा श्राद्ध हो गया। मेरे बहनों और भाइयों, मामा के मरने की भी दुआएं की जा रही है। ऐसा क्या है मामा में? कांग्रेस के लोग दिन और रात, सवेरे शाम एक ही नाम, शिवराज चौहान। शिवराज मामा नींद में भी जग जाते हैं चमक चमक के। शिवराज मामा।
वही तो हम पूछ रहे हैं, ऐसा क्या है मामा में? ऐसा क्या किया मामा ने? कौन सा जादू किया? कौन सा पिटारा खोला? भर भर कर वोट आया, इतना आया कि कमलनाथ पर भारी पड़ गए, कांग्रेस पीछे छूट गई। भर भर कर वोट आया कि बहुमत का आंकड़ा भी पीछे गया। शिवराज से सुनिए बम्पर जीत का राज, जनता में छा जाने वाला सीक्रेट और विरोधियों पर फतेह का मंत्र।
और मेरे बहनों भाइयों, परसों वोट है, एक एक वोट डलना चाहिए। और मेरी लाडली बहनों याद रखना, कांग्रेस आ गई तो ना लाडली बचेगी ना बहना बचेगी, सब खत्म हो जाए। तो तुम भी निकल जाना और एक एक वोट डलवाना। बोलो डलवाओगी? रोटी बाद में बनाना, पहले लो वोट डाल के आना। और अपने घर भी कह देना कि उनको ही दे के आना मामा को वोट, ठीक है?
shivraj singh को मध्य प्रदेश की अपनी बहनों पर खासा यकीन था। उन्हें यकीन था कि बहनों का विश्वास, बहनों का भरोसा और बहनों का प्यार उन्हें जीत के शिखर पर पहुंचा देगा। बहनों के इसी भरोसे और प्यार को जीतने के लिए शिवराज ने उनके लिए कई योजनाएं चलाई, जिनमें लाडली बहन योजना, नारी सम्मान कोष, लाडली लक्ष्मी योजना, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना, उज्ज्वला योजना, स्कूटी योजना शामिल है।
और भाई तो तुम्हारे लिए जिएगा मेरी बहनों, तुम्हारी जिंदगी बदलना मेरी जिंदगी का लक्ष्य है। तारीख आ रही है,
इसीलिए shivraj singh चौहान ने जहां जहां चुनावी रैलियां की, शिवराज ने बहनों को याद किया, उनसे भाई का हक मांगा और मतदान में अपना रिटर्न गिफ्ट भी मांगा।
बोलो भाई बहन सदा साथ रहेंगे मिलकर। मेरी बहनों और भाइयों, आज संकल्प लो कि हम भाई का साथ देंगे, हम मामा का साथ देंगे। फिर मैं अपनी बहनों
बहनों ने भाई के प्यार का हक अदा किया और जमकर उनके लिए वोटिंग की। न सिर्फ बहनें बल्कि shivraj singh चौहान के लिए भाइयों और भांजों का भी भरपूर प्यार मिला और इसकी वजह भी है। 16 सालों के शासन में shivraj singh चौहान ने प्रदेश को बीमारू राज्यों की कैटेगरी से बाहर निकाला, शहरों का कायाकल्प किया, लोगों की जिंदगी बदलने के लिए कई योजनाएं चलाई। शायद यही वजह है कि पीएम मोदी जब एमपी में चुनावी रैली कर रहे थे तो shivraj singh चौहान की तारीफों के पुल बांधना नहीं भूले थे। shivraj singh चौहान बीजेपी की बम्पर जीत का सेहरा पीएम मोदी के सिर बांधते हैं। वो जानते हैं कि पीएम मोदी ही ऐसी शख्सियत है जिनकी चमक के आगे कोई दूर दूर तक नहीं ठहरता। उन्हें पता है कि पीएम मोदी की एमपी में की गई 15 रैलियां कैसे नतीजे में बदल गई। इसलिए वो कहते हैं पीएम मोदी के मन में एमपी है और एमपी के मन में मोदी है।
प्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भारत की करोड़ों करोड़ जनता के हृदय के हार हैं, मुकुटमणि है, प्राण है, और वो एमपी के मन में भी बसते हैं और देश की जनता के मन में भी बसते हैं। उनके प्रति अटूट श्रद्धा और विश्वास हम सबका है। मैं अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी प्रणाम करता हूं। उनके प्रति विश्वास, ये जीत है जो आज भारतीय जनता पार्टी को प्राप्त हो रही है।
सियासी पंडितों ने अटकलें लगाई थी, शिवराज का लौटना मुश्किल है, एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर के आगे टिक नहीं पाएंगे, विदाई तो पक्की है और पता नहीं क्या क्या। उम्मीद है कि अब उन्हें मामा शिवराज के करारे जवाब मिल चुके होंगे। शिवराज ने न सिर्फ प्रचंड कमबैक किया बल्कि विरोधियों को भी संदेश दिया, जीत का दूसरा नाम शिवराज है। Team news nation.
और देखिए, shivraj singh चौहान की लाडली बहना योजना ने भी कमाल किया है, जिसका जिक्र प्रधानमंत्री ने कई बार कई रैलियों में किया है। अब इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ अंकुश बीजेपी हेडक्वार्टर दिल्ली से जुड़ गए हैं और साथ ही साथ हमारे साथ खास मेहमान अभिलाष खांडेकर जी मौजूद हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। अभिलाष जी, सवाल ये उठता है कि ये बम्पर जीत जो है हिंदी पट्टी के इलाकों में बीजेपी की, ये 2024 के लिए कितना बड़ा संदेश है? और दूसरा, तेलंगाना में कांग्रेस पार्टी की जीत, हालांकि बीजेपी को 9 सीटें 8 सीटें वहां पर जरूर मिली है, लेकिन दक्षिण में बीजेपी के लिए अभी भी चुनौती है 2024 के मद्देनजर।
दक्षिण अभी भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। हालांकि उन्होंने एक बार कर्नाटक में, दो बार कर्नाटक में सरकार बना ली थी, लेकिन यदि हम हिंदी पट्टी की बात करें, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश की और इन चुनावों की बात करें तो निश्चित रूप से ये सामने दिख रहा है कि मोदी की लहर ने काम किया है, वरना 160 के आसपास सीटें तो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता भी निजी बातचीत में इतनी अपेक्षा नहीं कर रहे थे कि इतनी, सब लोग धीरे धीरे ये बोल रहे थे कि 120, 130, 120, 130 के आसपास सीटें मिलेंगी, लेकिन हम मेजोरिटी बना लेंगे। तो 115 पे मेजोरिटी बनने के बाद में भी इतनी भयानक बड़ी वो आ रही है। इसका मतलब ये दिख रहा है कि और साथ साथ में राजस्थान में सत्ता पलट हो गई, छत्तीसगढ़ में सत्ता पलट हो गई और मध्य प्रदेश में सत्ता उन्होंने रिटेन कर ली है। इसका मतलब यह है कि एक कॉमन फैक्टर मोदी का और अमित शाह की स्ट्रैटेजी का दिख रहा है कि उन्होंने जिस तरीके से यहाँ लोगों को, कार्यकर्ताओं को जोड़ा, कांग्रेस के खिलाफ जो भयानक जिसको कहते हैं ऐसा कैंपेन चलाया कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, राजस्थान में कांग्रेस के नेताओं की बोलती बंद हो गई। और आज जो दिख रहा है मध्य प्रदेश का, यदि कहें तो लाडली बहना के अलावा भी इतने वर्षों तक लगातार शिवराज का चेहरा, जिसको भारतीय जनता पार्टी खुद ही उसको पीछे धकेलने में लगी हुई थी, आज वही चेहरा वापस, और जैसे shivraj singh ने आपने अभी सुनाया, तो फिनिक्स पक्षी की तरह वापस जिंदा होकर ऊपर आए। तो ये निश्चित रूप से बात की जा सकती है कि वो खत्म कभी भी नहीं हुए थे, लेकिन उनको भारतीय जनता पार्टी के अपने नेताओं ने, कार्यकर्ताओं ने भी दूर करने की कोशिश करी, लेकिन he has emerged as a very tall leader in the country, not only in Madhya Pradesh. सबसे ज्यादा सीनियर भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्रियों में से एक हैं वो, और इतनी लंबी समय तक किसी ने भी वो नहीं करी। आपने 2024 का पूछा, तो निश्चित रूप से यदि भारतीय जनता पार्टी का और वोटर्स का यही मूड चलता है तो 2024 किसी के लिए भी बहुत मुश्किल नहीं है, सिवाय इंडिया अलायंस के। अब इंडिया अलायंस का क्या होगा आगे चल के, तेलंगाना में क्या होगा, साउथ में क्या होगा, नॉर्थ इंडिया में क्या होगा, नॉर्थ ईस्ट में क्या होगा, ये सब अलग अलग प्रश्न आएंगे।
जी
लेकिन ये बात बहुत साफ है अब सबके सामने कि मोदी का कद बहुत ऊंचा हो गया है और मोदी की रैलीज ने ही मध्य प्रदेश में इतनी सीटें दिलवाई है।
बिल्कुल, चुनावी नतीजे फिलहाल इसी बात की तस्दीक करते हुए कि लोगों में अभी भी जो मोदी मैजिक है वो कायम है और ये लहर इस वक्त चुनावी नतीजों में तब्दील होती हुई नजर भी आ रही है। सीधे लिए चलते हैं आपको बीजेपी दफ्तर पर। इस वक्त मेरे सहयोगी अंकुश भी मौजूद है, कांग्रेस दफ्तर भी चलेंगे जहां पर मधुरेंद्र हमारे साथ है। लेकिन अंकुश, आज बीजेपी दफ्तर की तस्वीर बिल्कुल अलग होने वाली है क्योंकि अच्छे नतीजों की उम्मीद तो की गई थी, लेकिन इतने शानदार नतीजों की उम्मीद शायद ही किसी ने की हो।
बिल्कुल किसी ने नहीं सोचा था कि इतनी प्रचंड बहुमत के साथ जो है भाजपा तीनों राज्यों में सरकार बनाएगी और अब नतीजे आ चुके हैं और तीनों राज्यों के जो नतीजे हैं वो भाजपा के पक्ष में आए हैं और जिसके बाद कार्यकर्ता बेहद उत्साहित नजर आ रहा है। हम इस समय भाजपा मुख्यालय में ही मौजूद है और कुछ ही देर में यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी यहाँ पहुँचने वाले हैं कार्यकर्ताओं को संबोधित करने के लिए। उससे पहले कार्यकर्ताओं में भारी जोश यहाँ देखने को मिल रहा है। भाजपा मुख्यालय को पूरी दुल्हन की तरह सजा दिया गया है। हालांकि सुबह उम्मीद थी कि जिस तरीके से कांग्रेस मुख्यालय में भी भारी गिनती में जो है कार्यकर्ता मौजूद थे और जैसे ही नतीजे आने शुरू तो धीरे धीरे वहां से सन्नाटा देखने को मिलना शुरू हुआ, लेकिन भाजपा के गढ़ में अगर बात की जाए तो भारी जोश जो है कार्यकर्ताओं में देखने को मिल रहा है। इस वक्त बड़ी गिनती में जो लोग हैं यहाँ पहुंचे कार्यकर्ता, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है देश को संबोधित करेंगे, भाजपा कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे, उसके लिए यहाँ पर तमाम तरह की जो तैयारी है उन्हें अंतिम रूप दिया जा रहा है। और जिस तरीके से कार्यकर्ता लगातार हम देख रहे हैं कि भाजपा मुख्यालय में आते जा रहे हैं और उनके चेहरों पर जिस तरीके से रौनक है वो रौनक साफ बता रही है कि 2024 में भी कुछ इसी तरीके की जो तस्वीर है वो दिखाई दे सकती है। कार्यकर्ताओं का कहना है कि जो 2024 से पहले जो ये 5 राज्यों के चुनाव हुए, जिनमें से आज 4 राज्यों के नतीजे आए और 3 राज्यों में भाजपा पूर्ण प्रचंड से जो है सरकार बनाने में कामयाब हुई है, वो एक सेमीफाइनल था। 2024 के इलेक्शंस के जो नतीजे कुछ वो भी इसी तरीके के होंगे और भाजपा के गढ़ में एक बार फिर से जो खुशी मनाने का वक्त आया है वो खुशी आज हर कार्यकर्ता के चेहरे के ऊपर साफ झलकती हुई नजर भी आ रही है।
जी देखिए, उम्मीद अच्छे नतीजों की थी, ज्यादा अच्छे नतीजे आ गए, लेकिन कांग्रेस पार्टी में ठीक उलट हुआ है।
जी
अच्छे नतीजों की उम्मीद थी, लेकिन उम्मीद से कहीं खराब नतीजे मधुरेंद्र कांग्रेस पार्टी के आए हैं इन चुनावों में। तो कांग्रेस पार्टी में किस प्रकार की हलचल, अब किस प्रकार का मंथन होगा, क्या खबरें आ रही हैं?
देखिए, कांग्रेस की बात करें तो अप्रत्याशित हार से कांग्रेस में निराशा का माहौल है और इतना घोर निराशा है कि तेलंगाना के जीत का जश्न भी कांग्रेस मनाती हुई दूर दूर तक नजर नहीं आ रही। पूरा इस वक्त कांग्रेस का मुख्यालय जो है यहाँ पर चंद कार्यकर्ता बचे हुए हैं, कुछ यूट्यूबर्स बचे हुए हैं, अन्यथा यहाँ पर देखा जाए तो बड़े नेताओं में से कोई भी बड़ा नेता नहीं आया, चाहे जनरल सेक्रेटरी लेवल का नेता क्यों ना हो। अमूमन ये देखा जाता था, अगर परिपाटी के तौर पर देखें तो हर चुनाव के परिणाम आने के बाद चाहे जीत की स्थिति हो या हार की स्थिति हो, तकरीबन 4 से 5 बजे के बीच जो है स्वयं राहुल गांधी और ये देखा जाता रहा है कि जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो आते रहे हैं। लेकिन इस वक्त तक कोई जानकारी ऐसी नहीं है कि राहुल गांधी आएंगे, इन तमाम परिणामों पर अपनी बात रखेंगे। क्यों ऐसी हार कांग्रेस को झेलनी पड़ी, अपनी रणनीति कहां उनकी फेल हुई, इस पर कोई स्पष्टीकरण देंगे। तो ऐसी कोई सूरत अभी तक दिखाई नहीं दे रही, इस तरह का कोई मैसेज अभी तक नहीं है, इस तरह की कोई हलचल कांग्रेस में नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह से कांग्रेस इस वक्त निराशा के गर्त में है, क्योंकि कांग्रेस को उम्मीद नहीं थी कि छत्तीसगढ़ इस तरह से हाथ से फिसल जाएगा। कांग्रेस को उम्मीद नहीं थी कि मध्य प्रदेश में इस तरह से अप्रत्याशित जीत से बीजेपी जो है वो पूर्ण बहुमत की ऐसी सरकार बनाएगी जहां कांग्रेस दूर दूर तक टिकती नजर नहीं आएगी। कांग्रेस को उम्मीद नहीं थी कि राजस्थान में अशोक गहलोत के जो करिश्माई फिगर को प्रेजेंट कर रही थी और उनकी योजनाओं के जरिए कांग्रेस अपनी नैया पार करने की कोशिश कर रही थी, वो कुछ इस कदर से जनमत के भंवर में डूब जाएगी। तो ये जो मौजूदा स्थितियां और परिस्थितियां कांग्रेस के लिए वो निश्चित तौर पर निराशाजनक है और ये कह सकते हैं कि कांग्रेस को आत्ममंथन करने की, आत्मचिंतन करने की जरूरत है, ऐसी नौबत दिखाई दे रही है।
बिल्कुल, लेकिन बड़ा सवाल यही है अभिलाष जी यहाँ पर कि जनमत का ये भंवर आखिर पैदा क्यों हुआ, आखिर वो कौन सी परिस्थितियां बनी जिसके भंवर में कांग्रेस ऐसी डूबी कि दो राज्यों से सत्ता हाथ से चली गई?
मुझे लगता है कि कांग्रेस का संगठन भी इसके लिए जिम्मेदार है और कांग्रेस के पास में राजस्थान में तो करिश्माई नेतृत्व था ऐसा कहा जा सकता है, जिनको जादूगर कह रहे थे, लेकिन उनकी जादू नहीं चली। भूपेश बघेल की भी इमेज और रेपुटेशन ठीक ठाक थी, लेकिन उसके बावजूद भी उन दोनों राज्यों में कांग्रेस बिल्कुल जिसको कहते हैं गर्त में डूब गई। मध्य प्रदेश का तो मैं कह सकता हूं कि कमलनाथ और दिग्विजय सिंह ने जिस तरीके से टिकट वितरण किया, जिस तरीके से उनमें आपस में लड़ाई चल रही थी, जिस तरीके से अलग अलग शिकायतें आ रही थी कि कांग्रेस के कैंडिडेट्स को टिकट देते समय पैसे का लेन देन हुआ, इस तरीके से जो बातें हुई उससे कांग्रेस का कार्यकर्ता कोई बहुत ज्यादा उत्साहित नजर नहीं आ रहा था। लेकिन भारतीय जनता पार्टी उसके ठीक विपरीत बहुत अच्छे तरीके से संगठन को उन्होंने ताकत दी और हर सीट पर और हर छोटे छोटे समूह में, हर बूथ पर उन्होंने जिस तरीके से पिछले 6 महीने से ताकत लगा रखी थी, तो मुझे लगता है यही उन्होंने कार्यप्रणाली बाकी राज्यों में भी अपनाई। और जैसा हम सब लोग जानते हैं, भारतीय जनता पार्टी किसी भी चुनाव को बहुत बहुत गंभीरता से लेती है और निचले स्तर तक जाकर वो स्ट्रेटेजीज प्लान करते हैं। और आपने देखा होगा कि मध्य प्रदेश हो या छत्तीसगढ़।